Hello students, welcome to our class AS technic make your mind sharp. और कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते होंगे सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे, है ना। तो हैप्पी न्यू ईयर सभी को भैया, ठीक है। और पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था इंटरप्ट क्या होते हैं, ठीक है। इंटरप्ट क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे काम करता है, सब रूटीन क्या होता है, स्टैक क्या होता है, जब इंटरप्ट आता है तो जो हमारा मेन प्रोग्राम होता है वो कहाँ चला जाता है, इन सब चीज़ों के बारे में कल अपन ने डिस्कस किया था, ठीक है। और I think कि आप लोगों को वो सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अगर जिसको वो चीज़ें समझ में नहीं आई हो तो पहले वो वाली वीडियो देख लो, उसके बाद ये वाली वीडियो समझो, क्योंकि उसमें इंटरप्ट, इस वाली वीडियो में इंटरप्ट आगे बढ़ा रहे हैं, और जब आपको पहले समझ में नहीं आएगा तो ये वाला कैसे आएगा, समझो ना, समझदार बच्चे हो तुम लोग, है ना। चलो, तो इंटरप्ट हमने क्या बताया था, जब भी कोई भी माइक्रो कंट्रोलर क्या करता है, कोई काम करता है और उस टाइम पे अगर कोई बाहर से इंटरप्ट आ जाता है या अंदर ही इंटरप्ट बन सकता है, क्योंकि इंटरप्ट हमने आपको दो टाइप के बताए थे, है ना। एक बताया था हमने आपको हार्डवेयर इंटरप्ट और एक बताया था मैंने आपको सॉफ्टवेयर इंटरप्ट, बताया था कि नहीं बताया था, है ना। हार्डवेयर इंटरप्ट जो हम हार्डवेयर डिवाइस से माइक्रो कंट्रोलर को प्रोवाइड कराते हैं, मतलब एक्सटर्नल इनपुट भी, इंटरप्ट भी हम इनको कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं हम? एक्सटर्नल इंटरप्ट, ठीक है। और एक बताया था हमने सॉफ्टवेयर इंटरप्ट, जो कि कहलाते हैं आपके इंटरनल इंटरप्ट, जो अपने आप अंदर ही अंदर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आपके हमने बताए थे, ठीक है। अब बात करते हैं अपन आगे किसकी, इंटरप्ट कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो माइक्रो कंट्रोलर जो है, माइक्रो कंट्रोलर में पांच प्रकार के इंटरप्ट यूज किए जाते हैं, ठीक। देखो होता क्या है, माइक्रो कंट्रोलर में ऐसा तो है नहीं कि एक टाइम पे एक ही इंटरप्ट आए, है ना, ऐसा तो है नहीं। जैसे अभी कल की जो कंडीशन थी, कल की कंडीशन हमने आपको केवल ये बताया था कि एक इंटरप्ट आ गया तो क्या करेगा, ठीक है, तो क्या करेगा। लेकिन अगर एक साथ कई सारे इंटरप्ट आ जाएं तब फिर माइक्रो कंट्रोलर क्या करेगा, वो तो कंफ्यूज हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। एक साथ इतने सारा काम आ गया अपने पास और मेन काम जो था वो रुक गया, है कि नहीं। तो जब हमारे पास क्या आ जाता है, एक साथ बहुत सारे इंटरप्ट आते हैं, तो माइक्रो कंट्रोलर में एक सुविधा उपलब्ध कराई गई है। क्या, कौन सी सुविधा उपलब्ध कराई गई है? माइक्रो कंट्रोलर में एक ऐसी सुविधा उपलब्ध कराई गई है कि वो क्या करता है, माइक्रो कंट्रोलर माइक्रो कंट्रोलर क्या करता है, प्रा, प्रायोरिटी देखता है कि किसकी प्रायोरिटी हाई है, किसकी प्रायोरिटी ज्यादा है, कौन सा काम ज्यादा करना जरूरी है। सपोज that कि एक शादीशुदा व्यक्ति से किसी मम्मी ने और उसी टाइम पे उसकी बीवी ने एक क्वेश्चन किया, ठीक। बीवी ने पूछा खाना कैसा बना, और मम्मी ने भी पूछा बेटा खाना कैसा बना, खाना दोनों लोगों ने बनाया था अलग अलग, ठीक है, बेटे को खुश करने के लिए, ठीक। अब बेटा असमंजस में, अगर बीबी की तारीफ कर दी तो मम्मी गुस्सा, मम्मी की तारीफ कर दी तो बीबी गुस्सा, है कि नहीं। तो इस टाइम पे वो क्या करेगा, प्रायोरिटी देखेगा किसकी आई है, ठीक है, क्योंकि अगर मम्मी गुस्सा हो गई तो उन्हें जाके पर्सनली मनाना पड़ेगा, ठीक है। तो वो क्या कहेगा, मम्मी आपका खाना बहुत अच्छा है लेकिन इनका भी खाना बुरा नहीं है, क्लियर, दोनों खुश, आपका खाना अच्छा है और इनका बुरा नहीं है, ठीक है, मतलब उनका भी अच्छा है, हो गया ना, दोनों संतुष्ट हो गए, ठीक। तो यही चीज होती है, ये क्या कहलाती, चालाकी कहलाती दिमाग की, ठीक है। तो सेम यहाँ पे क्या होता है, जब एक माइक्रो कंट्रोलर कोई प्रोग्राम क्या कर रहा है, एग्जीक्यूट कर रहा है, और उस टाइम पे एक साथ जब बहुत सारे इंटरप्ट आ जाते हैं तो फिर माइक्रो कंट्रोलर क्या करता है, उनमें प्रायोरिटी देखता है कि कौन से काम की प्रायोरिटी हाई है, कौन से काम को करना ज्यादा जरूरी है। जिसकी प्रायोरिटी ज्यादा होगी वो पहले वो काम करेगा, फिर उससे कम प्रायोरिटी वाला काम करेगा, फिर उससे और कम वाला काम करेगा, और फिर उससे और कम वाला करेगा, ठीक। क्लियर बात की नहीं, ठीक। तो इसमें इस पे जो हमारे माइक्रो कंट्रोलर में इंटरप्ट होते हैं वो वैसे होते हैं छह प्रकार के, ठीक है, छह इंटरप्ट होते हैं, जिनमें से पांच माइक्रो कंट्रोलर में यूज किए जाते हैं, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर जो 8051 है उसमें पांच किए जाते हैं यूज, वैसे छह इंटरप्ट होते हैं लेकिन माइक्रो कंट्रोलर 8051 में पांच इंटरप्ट यूज किए जाते हैं। और वो इंटरप्ट कौन कौन से हैं आइए देखते हैं। सबसे पहला जो इंटरप्ट है वो है आपका रीसेट इंटरप्ट, ठीक, कौन सा इंटरप्ट है, रीसेट इंटरप्ट। दूसरा जो इंटरप्ट है वो है आपका एक्सटर्नल इंटरप्ट, ठीक, एक्सटर्नल इंटरप्ट। इंटरप्ट की एक बार स्पेलिंग बता देना, देखो ये लिखी थी हमने, हाँ, एक्सटर्नल इंटरप्ट, ठीक। इसके बाद तीसरा जो इंटरप्ट होता है वो होता है आपका इंटरनल इंटरप्ट, है कि नहीं, इंटरनल इंटरप्ट, यस और नो, ठीक। और चौथा जो होता है, पांचवा होता है सीरियल इंटरप्ट ना।
हाँ सर होता है
अच्छा हाँ, इंटरनल के बाद एक टाइमर इंटरप्ट भी तो है, टाइमर इंटरनल इंटरप्ट है नहीं है ना, इसकी जगह पे टाइमर होगा, है ना, टाइमर इंटरप्ट। और
एक और एक्सटर्नल इंटरप्ट वन वो ज़ीरो है।
हाँ वो इसमें एक्सटर्नल में दो इंटरप्ट होते हैं ना, और एक है आपका सीरियल इंटरप्ट, serial interrupt, yes और नो? यही है, और भी है कोई लिखा है ना?
सर टाइमर के भी दो हैं, एक्सटर्नल
हाँ तो वो तो होंगे, इनके दो दो हैं, रीसेट अकेला है, सीरियल अकेला है। ठीक, तो ये आपके टोटल वैसे तो चार ही प्रकार के हुए। फिर एक और होता है, देखो एक मिनट, वो तो उससे थोड़ी है, देखो प्रोग्रामिंग इंटरप्ट होते हैं, वो क्या होते हैं? पांचवें होते हैं प्रोग्रामिंग इंटरप्ट। तो पहले इनके बारे में बात करते हैं, ठीक है। पांच प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? रीसेट, एक्सटर्नल, टाइमर, सीरियल और प्रोग्रामिंग। कौन से? प्रोग्रामिंग इंटरप्ट। पांचवा कौन सा है आपका? प्रोग्रामिंग। उसकी बात बाद में करते हैं, पहले इनकी बातें देखते हैं। तो रीसेट इंटरप्ट जब भी आपका प्रोग्राम में आता है, क्या जब भी माइक्रो कंट्रोलर के पास रीसेट इंटरप्ट आता है तो सपोज करो कि माइक्रो कंट्रोलर काम कर रहा है और ये zero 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 H से काम करते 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 zero A B C H तक पहुंचा। ठीक, सपोज करना बस जीरो जीरो एच से शुरू करेगा, ठीक है, और ऐसे बढ़ते जाएगा, साइकिल बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, यहां तक पहुंचा ये। और यहां जैसे ये पहुंचा, यहां पे आ गया कौन सा इंटरप्ट? रीसेट इंटरप्ट। यहां पे क्या आ गया? Reset interrupt. जैसे ही यहां पे रीसेट इंटरप्ट आएगा तो माइक्रो कंट्रोलर यहां से तुरंत हट जाएगा, माइक्रो कंट्रोलर यहां से हटेगा और वापस से जीरो जीरो एच से प्रोसेसिंग करना फिर से चालू कर। ठीक, रीसेट मतलब क्या होता है? रीसेट, फिर से सेट कर दो पूरा, ठीक है, मतलब जैसा डिफॉल्ट कंडीशन में होगा वहां पहुंच जाएगा माइक्रो कंट्रोलर और फिर वहां से फिर से प्रोसेसिंग शुरू कर देगा। ठीक, तो डिफॉल्ट कंडीशन क्या होती है आपकी? जीरो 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 एच। ठीक है, तो जैसे ही माइक्रो कंट्रोलर कोई भी काम कर रहा है, ठीक है, और वो काम कर रहा है कर रहा है कर रहा है कर रहा है, करते रहने दो, बीच में हमने डाल दिया रीसेट इंटरप्ट। ठीक है, रीसेट इंटरप्ट जैसे ही डाला तो फिर से प्रोग्राम वहां से हटके फिर से शुरुआत से ही काम करना चालू कर देगा। आया समझ में? मतलब ताश का खेल खेला, कौन सा वाला? वो दो ताश लेते थे, ऐसे टिका टिका के एक घर बनाते थे, है ना, ये वाला नहीं खेला, दो ताश लिए, ठीक है, ऐसे ऐसे घर बनाते थे पांच का, फिर इसके ऊपर एक एक रख दिया पत्ता, उसके ऊपर फिर ये बनाया, बनाते थे, फिर एक एक पत्ता रख दिया, फिर इनके ऊपर एक एक बनाया, ठीक, फिर एक एक बनाया और फिर इसके ऊपर एक। ये वाला गेम किसने खेला? नहीं बनाया हल्के में, छोटे में, है ना, बनाया। अब जब अपन ये बनाते थे तो घर में एक शरारती बच्चा होता था, है ना, और वो आया और वो जैसी तुमने यहां तक पहुंचे वो आया टक, फिर से ग्राउंड स्टेट पे आ गए, फिर यहाँ से बनाना चालू करो। क्लियर ना? तो जो रीसेट इंटरप्ट है वो वही शरारती बच्चा है। ठीक, माइक्रो कंट्रोलर जैसे तैसे काम करता जा रहा, करता जा रहा, करता जा रहा, करता जा रहा, यहाँ तक पहुँचा, वो रीसेट नाम का इंटरप्ट आया, बोले रीसेट, फिर नीचे आ गया, फिर शुरू से काम करो। बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक, तो रीसेट इंटरप्ट आने पर माइक्रो कंट्रोलर जो भी काम करता है वो काम रोक करके उस काम को दोबारा जीरो से फिर से करना स्टार्ट कर देता है। बात समझ में आई कि नहीं आई? क्लियर कि नहीं? क्लियर हो गई? आगे बढ़ते हैं। अगला इंटरप्ट जो है वो कौन सा है आपका? एक्सटर्नल इंटरप्ट। ठीक, तो एक्सटर्नल इंटरप्ट जो है माइक्रो कंट्रोलर में दो टाइप के एक्सटर्नल इंटरप्ट आपके पास प्रोवाइड किए गए हैं। एक है आपका ई एक्स जीरो और एक है आपका E X one. Yes और नो? क्या कुछ बोला है ना उसमें? ठीक, तो ये जो आपके क्या हैं एक्सटर्नल इंटरप्ट हैं, जो माइक्रो प्रोसेसर 8051 का पिन डायग्राम था उसमें ये दो इंटरप्ट थे, उसमें नहीं E X zero E X one करके थे ना, अच्छा I N T zero के थे, हाँ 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 ठीक ठीक है। तो जो आपका 8051 का पिन डायग्राम था उसमें आपको दो पिन दी गई थी, ठीक है, I N T zero और I N T. Micro controller में एक्सटर्नल इंटरप्ट के लिए हम क्या करते हैं, दो पिन का यूज करते हैं, I N T zero और I N T one. ये कौन से नंबर की पिन होती थी? पिन नंबर जो आपका पोर्ट थ्री था, है ना, पोर्ट थ्री की कौन सी दूसरी और तीसरी पिन थी शायद, देखो लिखा होगा उसमें, कहाँ जा रहे हो, टू और थ्री है ना, ठीक है, थ्री पॉइंट टू और P three point three, I N T zero I N T one, ठीक है। तो ये आपकी क्या थी, ये दो पिन थी, कौन सी, एक्सटर्नल पिन, ठीक। तो एक्सटर्नल इंटरप्ट का काम क्या होता है, इन पिन का काम क्या होता है, इनका काम क्या होता है, अगर एक्सटर्नल डिवाइसेस से, मतलब जो बाहर की डिवाइसेस हैं, हार्डवेयर डिवाइसेस हैं, उनसे अगर कोई इंटरप्ट आता है, ठीक है, तो प्रोग्राम जो आपका रन हो रहा है, माइक्रो कंट्रोलर जो भी प्रोसेसिंग कर रहा है वो करता रहेगा, और जैसे ही इंटरप्ट सिग्नल उसको मिलेगा इन दोनों पिन का यूज करके, तो वो तुरंत क्या कर देगा, अपने काम को रोक देगा और इनके काम को करके इनका आउटपुट निकाल के और अपना काम वापस से फिर से करेगा, ठीक। तो एक्सटर्नल इंटरप्ट को अंदर भेजने का काम कौन करते हैं, ये दो पिनें करते हैं, ठीक है। हर एक इंटरप्ट का एक पर्टिकुलर क्या होता है, मेमोरी एड्रेस होता है। क्या होता है, हर एक इंटरप्ट का एक पर्टिकुलर मेमोरी एड्रेस होता है। अभी हम बताएँगे क्या होता है वो। इसके बाद आपके आते हैं टाइमर इंटरप्ट।
कौन से हैं? टाइमर इंटरप्ट, ठीक है। तो टाइमर इंटरप्ट के लिए इसमें क्या होता है, प्रत्येक टाइमर जो होता है, आपके कितने टाइमर बताए थे हमने? टाइमर, ठीक है, दो टाइमर बताए थे हमने, एक टाइमर जीरो और एक टाइमर वन, ठीक है। तो ये जो दोनों टाइमर होते हैं वो हर एक टाइमर क्या होता है, एक टाइमर इंटरप्ट से जुड़ा रहता है, ठीक है। मतलब जब माइक्रो कंट्रोलर टाइमर मोड या काउंटर मोड में जब काम करता है, जब माइक्रो कंट्रोलर टाइमर मोड और काउंटर मोड में काम करता है, उस टाइम पे अगर कोई इंटरप्ट आती है तो जो टाइमर इंटरप्ट है वो सिग्नल उसको भेज देगा कि क्या भैया आपका काम हो रहा है, ठीक है, लेकिन ये इंटरप्ट आई है, कृपया इसको क्या कर दो, सॉल्व कर दो, ठीक है। या फिर अगर इंटरप्ट नहीं आई तो फिर क्या काम करेगा ये, अगर इंटरप्ट नहीं आती है तो जो टाइमर इंटरप्ट है वो टाइमर को, माइक्रो कंट्रोलर को सूचित करता है। क्या सूचित करता है? टाइमर के टाइम पे इंटरप्ट क्या आएगी, टाइमर जो चल रहा है उस टाइमर के टाइम पे, जब टाइमर मोड में का, काम हो रहा है या काउंटर मोड में काम हो रहा है, उस टाइम पे इंटरप्ट क्या आएगी? इंटरप्ट ये आएगी कि या तो काउंटिंग खत्म हो जाएगी, ठीक है, काउंटिंग खत्म हो जाएगी, या फिर आपके जो रजिस्टर हैं वो फुल हो जाएंगे। जब आपका टाइमर मोड या काउंटर मोड में काम चल रहा है तो उस टाइम पे इंटरप्ट क्या आएगी, टाइमर कौन सी इंटरप्ट देगा, टाइमर जो इंटरप्ट देगा वो माइक्रो कंट्रोलर जो है उसको सूचित करता है। टाइमर इंटरप्ट जो है वो माइक्रो कंट्रोलर को क्या करता है, इन्फॉर्म करता है, माइक्रो कंट्रोलर को इन्फॉर्म करता है कि क्या हो गया है, काउंट समाप्त हो गई है, काउंट क्या हो गई है, समाप्त हो गई है, ठीक है, काउंट समाप्त हो गई। और जैसे ही आपकी काउंट समाप्त हो जाएगी तो माइक्रो कंट्रोलर वहां पे टाइमर मोड या काउंटर मोड में काम करना बंद कर देगा। क्लियर की बात समझ में आई नहीं आई? ठीक है, तो जो आपका टाइमर इंटरप्ट है वो क्या करता है, जो आपके दो टाइमर हैं, कौन कौन से टाइमर हैं, एक टाइमर जीरो और टाइमर वन। ये टाइमर और काउंटर की क्लास हम पहले ले चुके हैं, जिनने नहीं देखी हो जाके पहले वो क्लास देख लो, ठीक है। तो जो हमारे टाइमर होते हैं, टाइमर जीरो और टाइमर वन, ये दोनों जाके क्या होते हैं, ये दोनों जाकर के एक टाइमर इंटरप्ट से जुड़े होते हैं। क्या करते हैं ये दोनों, एक टाइमर इंटरप्ट से जुड़े होते हैं। और ये टाइमर इंटरप्ट का काम क्या होता है, ये टाइमर इंटरप्ट जो है वो माइक्रो कंट्रोलर को इंटरप्ट देती है या इन्फॉर्म करती है कि यहाँ पे टाइमर का काउंट क्या हो गया है, समाप्त हो गया है, अपने आप को रीसेट करो, काम करना फिर से चालू करो, ठीक है। समाप्त हो गया है मतलब काउंटिंग समाप्त हो गई है, काम खत्म हो गया, तो उसकी इंफॉर्मेशन कौन देता है, टाइमर इंटरप्ट देता है। काम खत्म होने की, टाइमर मोड में जो काम हो रहा है या काउंटर मोड में जो काम हो रहा है, प्रोसेसिंग समाप्त हो गई है, इस बात की सूचना कौन देता है, टाइमर इंटरप्ट देता है। किसको, माइक्रो कंट्रोलर को। क्लियर बात की नहीं?
ठीक है, ये तीनों टाइमर, तीनों इंटरप्ट समझ में आए कि नहीं आए? पहला था आपका रीसेट इंटरप्ट, जिसका काम क्या होता है, रीसेट इंटरप्ट का काम होता है माइक्रो कंट्रोलर को रीसेट करना। जैसे ही माइक्रो कंट्रोलर कोई भी प्रोसेस करेगा, ठीक है, मेमोरी आपकी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। प्रोसेस एक टाइम पे यहाँ पहुंची, वहां पे अपन ने दबा दिया रीसेट बटन, फिर से जीरो से काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी, जीरो जीरो एस से। बात समझ में आई। दूसरा होता है एक्सटर्नल इंटरप्ट। एक्सटर्नल इंटरप्ट में हमारे बताए हमने दो होते हैं, E X zero, E X one, जो कि micro controller eight zero five one में I N T zero, I N T one के नाम से जाने जाते हैं। पोर्ट नंबर थ्री की दूसरी और तीसरे नंबर की पिन होती है, ठीक है। जब आपका आ, क्या बोलते हैं, बाहर से कोई इंटरप्ट आता है तो उस इंटरप्ट को माइक्रो कंट्रोलर को सूचित करने का काम कौन करता है, इंटरप्ट जीरो और इंटरप्ट वन पिन करती है। इसके बाद टाइमर इंटरप्ट, जो, जो आपका माइक्रो कंट्रोलर में टाइमर होते हैं, टाइमर जीरो, टाइमर वन, तो हर एक टाइमर एक टाइमर इंटरप्ट से जुड़ा होता है। टाइमर इंटरप्ट का काम माइक्रो माइक्रो कंट्रोलर को यह बताना होता है कि आपका टाइमर काउंट समाप्त हो गया है, ठीक है। जैसे ही टाइमर काउंट समाप्त होता है हम फिर से उसको रीसेट कर देते हैं और टाइमर मोड में काम फिर से चालू हो जाता है। अगर हमारे कोई रजिस्टर फेल हो जाते हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन देना किसका काम नहीं होता है, टाइमर इंटरप्ट का काम नहीं है, वो इंफॉर्मेशन देना काम होता है फ्लैग का, जो टाइमर फ्लैग हमने पढ़े थे टी एफ जीरो और टी एफ वन। बात समझ में आई कि नहीं आई? अगर बात समझ में आई हो तो वीडियो को लाइक करें, जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, ठीक है, और जो पुराने हैं वो वीडियो को शेयर जरूर करते रहे। देखो, ठीक है, आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, नया नया कंटेंट जो ठीक। इसके बाद आते हैं अपन किस पे, सीरियल इंटरप्ट पे। एक गिलास पानी तो रखते नहीं आप, जूस में आओ, जूस में आओ, पाँच घंटे लगातार चिल्लाते रहते, पानी रख दिया करो एक गिलास में। हाँ सही कह रहे हैं, ठीक। सीरियल इंटरप्ट, सीरियल इंटरप्ट का काम क्या होता है, सीरियल कम्युनिकेशन के लिए इसका यूज किया जाता है। सीरियल इंटरप्ट का काम किसमें किया जाता है, सीरियल वाइज जब हम डेटा भेज रहे हैं, ठीक है, सीरियल कम्युनिकेशन। अब जाइए पहले बताओ कम्युनिकेशन क्या है। कम्युनिकेशन का मतलब होता है वार्तालाप, बातचीत, गुटरगू, है ना। हमने आपको बात सुनाई, आपने सुनी, उसका जवाब दिया, ये हो गई कम्युनिकेशन, है ना। गप्पे मारना, ठीक है, हाँ बैठ गए, आओ जिज्जी होता है कि सुनाए और होता है कि सुनाए, है कि नहीं, वही सेम चीज बिल्कुल, ठीक है। लॉकडाउन में फलाने के घर है जॉब हो, तुम ढिकाने के घर है जॉब हो, ठीक। तो ये क्या है, कम्युनिकेशन करना है। पुराने जमाने का कम्युनिकेशन क्या होता था, कबूतर जा वाला कम्युनिकेशन, है ना। गले में क्या डाल दी, चिट्ठी डाल दी और कबूतर को उड़ा दिया, कबूतर गया, चिट्ठी देनी थी किसी को, दे दी किसी को, है ना। देनी थी, दे, दे देनी थी अपन को किसको, चिट्ठी भेजी प्रेमी ने लिख के, और चिट्ठी देनी थी उनकी भैया प्रेमिका को, और दे दी उनके पिताश्री को। आगे आप खुद समझदार हैं क्या होगा, ठीक है। तो ये होता था पुराने जमाने का कम्युनिकेशन। फिर कम्युनिकेशन थोड़ा बढ़ा, टीवी आ गई, जॉन बेयर्ड ने बनाई थी, है ना। फिर टीवी आ गई, टीवी आई तो फिर क्या होता है, टीवी आई तो फिर देखो क्या होता था, पहले सिग्नल अच्छे आ रहे, ठीक है, बढ़िया दिख रहा, लेकिन धीरे धीरे वो झिलमिल झिलमिल होने लगता था पुराने जमाने ब्लैक एंड व्हाइट टीवी में, ठीक है। पहले जो टीवी थी पहले की जो टीवी थी उसने एक मोहल्ले को इकट्ठा एक रूम में पैक कर दिया था, नहीं कर दिया था। और आजकल की टीवी ने घर में सास बहू तक दूर कर दो, नहीं कर दो। हाँ, तो इसीलिए टीवी खराब चीज हो गई है, उससे दूर हो जाओ, ठीक है। क्या है, मोबाइल आ गए ना, तो अब मोबाइल ही में देख रहे हैं अपने परे परे, क्या कर रहे हैं, लॉकडाउन तो है, है? ठीक, तो ये हो गया आपका क्या, सीरियल कम्युनिकेशन। पुराने जमाने जब झिलमिल होती थी तब देखो कम्युनिकेशन कितना अच्छा होता था। एक टीवी के सामने बैठा, ठीक, एक सीढ़ियों के पास खड़ा, एक छत पे चढ़ा, ठीक, उसने पकड़ा एंटीना हिलाया, ठीक, एंटीना उसने हिलाया, पूछी आ गई, सीढ़ियों के पास जो बैठा वो कह रहा आ गई, टीवी के सामने वाला नहीं अबे नहीं आई, झिलमिला रही, ठीक, तो फिर भाई बात बारे बीच वाले ने बोली नहीं झिलमिला रही, थोड़ी और घुमाओ, ठीक, बाने घुमाई, आ गई आ गई आ गई, आओ आओ बस छोड़ दो छोड़ दो छोड़ दो, पहले वाला कम्युनिकेशन है ना। अब फोन लगा दे, हाँ सिग्नल आ रहे का, वो फ्री वाली जो होती है एंटीना है ना, सिग्नल आ गए, हाँ बिल्कुल, कितने हैं, चार पांच है, तनक सो घुमा दो बस, चावल जितो घुमाओ, आ गए, हाँ बस छोड़ दो, यहीं छोड़ दो छोड़ दो, आ गए। अब कम्युनिकेशन क्या हो गया, थोड़ा एडवांस हो गया, लेकिन उसके दुष्परिणाम भी बहुत सारे हो गए हैं, ठीक है। पहले लोग आपस में हिल मिल के रहते थे, अब अकेले अकेले झिलमिला रहे, ठीक है। हाँ, तो सीरियल कम्युनिकेशन, अब यहाँ सीरियल और यहाँ कम्युनिकेशन क्या है, क्या माइक्रो कंट्रोलर भी बातचीत करता है? नहीं, यहाँ बातचीत कम्युनिकेशन नहीं होता है, ठीक है। टेक्निकल लैंग्वेज में कम्युनिकेशन का मतलब होता है डेटा का आदान प्रदान, ठीक है। क्या होता है टेक्निकल लैंग्वेज में कम्युनिकेशन? टेक्निकल लैंग्वेज में कम्युनिकेशन का मतलब होता है डेटा का आदान प्रदान करना, डेटा को यहां से वहां देना और वहां से यहां लेना, इनपुट डिवाइस से माइक्रो कंट्रोलर को देना, माइक्रो कंट्रोलर से इनपुट डिवाइस को देना। तो ये क्या है आपका सीरियल कम्युनिकेशन, मतलब डेटा एक एक करके आ रहा है सीरियल वाइज, है ना। क्या आ रहा है, सीरियल वाइज डेटा आता जा रहा है। अब जैसे ही एक्सटर्नल डिवाइस से एक डेटा आया, ठीक, तो सीरियल इंटरप्ट का काम क्या है, जैसे ही एक डेटा आया तो वो डेटा बाइट में या बिट में आया होगा, ठीक, तो सीरियल इंटरप्ट माइक्रो कंट्रोलर को सूचित करेगा क्या आपके पास ये बिट आई, अगर वो बोल देगा यस I तो फिर अगली बिट भेजो, और नहीं आई तो वो फिर आपको एक्सटर्नल डिवाइस पे आपको दिखाएगा कि इंटरप्ट नहीं पहुंची, प्लीज सेंड अगेन, ठीक, तो फिर उसको दोबारा सेंड कर देंगे। बात समझ में आ गया सीरियल इंटरप्ट का काम कि नहीं आया? पक्का सभी को तो समझ में आ गया तो लाइक करो ना, बट टिक्का है वो भैया, हाँ ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक। तो ये तो ही बात। अब मैंने आपको बताया कि हर एक इंटरप्ट का एक पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन होता है, ठीक, और वो मेमोरी लोकेशन क्या है आइए देखते हैं। तो सबसे पहले कौन सा इंटरप्ट पढ़ा अपन ने, रीसेट, दूसरा पढ़ा एक्सटर्नल तो ई एक्स जीरो, फिर टाइमर तो टाइमर, टाइमर इंटरप्ट पढ़ा ना, हाँ, तो timer interrupt zero, external interrupt zero और टाइमर इंटरप्ट जीरो, फिर एक्सटर्नल वन, फिर टाइमर इंटरप्ट वन।
Reset E X zero, timer interrupt, E X one, timer interrupt one. और उसके बाद अपन ने क्या पढ़ा? Serial communication interrupt, serial communication interrupt, ठीक, सीरियल कम्युनिकेशन इंटरप्ट, ठीक है। तो आइए जरा इनकी मेमोरी लोकेशन के बारे में चर्चा करते हैं। तो रीसेट, रीसेट जब आता है तो कहां पहुंचता है ये? जीरो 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 एच, ठीक। उसके बाद ई एक्स जीरो जो होती है वो होती है आपकी zero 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 three, timer zero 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 B, A X one zero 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 three नहीं वन three, timer interrupt one zero zero one B और serial interrupt zero zero two three, ठीक। ये क्या है? रीसेट का मेमोरी लोकेशन, ई एक्स का मेमोरी लोकेशन, टाइमर जीरो का मेमोरी लोकेशन, ई एक्स वन का मेमोरी लोकेशन, टाइमर इंटरप्ट वन का मेमोरी लोकेशन, और ठीक, ये सब मेमोरी लोकेशन है, ठीक। तो ये मेमोरी लोकेशन आप लोग याद कर लो। रीसेट की पिन नंबर आपको पता है क्या? रीसेट का पिन नंबर कितना है? एट जीरो फाइव वन में, ठीक। पिन नंबर इसका है नाइन। ई एक्स जीरो मतलब I N T, ठीक है, तो I N T का कितना है? बारह। टाइमर के लिए नो इंटरप्ट है, क्यों? क्योंकि टाइमर इंटरप्ट इनबिल्ट होती है अंदर, माइक्रो कंट्रोलर के अंदर ही होती है इनबिल्ट। जो आपके टाइमर रजिस्टर होते हैं ना, वो खुद जुड़े होते हैं टाइमर इंटरप्ट से, ठीक है। कोई ये पर्टिकुलर पिन नहीं निकलती। पिन क्यों नहीं निकलती सर टाइमर में? क्योंकि हम बाहर से थोड़ी कोई चीज दे रहे हैं माइक्रो कंट्रोलर को, वो तो अंदर ही हो रही है ना, टाइमर के अंदर ही जनरेट हो रही है ना इंटरप्ट, ठीक है। ये इंटरप्ट टाइमर के अंदर ही जनरेट हो रही है, तो हम बाहर से तो कोई दे नहीं रहे हैं, है ना। बाहर से अगर हमें कोई चीज देनी पड़े तो फिर वो आपका क्या करेगा, पिन से जोड़ना पड़ेगा उसको, ठीक है। इसके बाद इंटरप्ट जीरो का कितना होता है? थर्टीन। टाइमर का नो इंटरप्ट, और सीरियल कम्युनिकेशन भी अंदर ही हो रहा है, इसका भी ठीक। ना नौ नंबर पे रीसेट है, देख लो ना पिन डायग्राम पढ़ाया है उसमें, और बारहवें नंबर पे आपकी I N T zero है और तेरहवें नंबर पे आपकी I N T one है, देख लो पिन डायग्राम में।
और जिक्का हो गया, अरे पूरा बनाया कैंसिल हो गया। ठीक है भैया यार, टेक्नोलॉजी इतनी खराब भी नहीं होनी चाहिए। तो जो उसमें कहा हम तो लिख ही रहे ना, उस पर थोड़ी ना मार रहे हो उसे। हाँ ठीक, अच्छा तो ये चीज़ें तो हो गई, फिर से लिखते हैं वो चीज़ें, लिख लो भैया। देखो रीसेट थी, ई एक्स जीरो थी, एक टाइमर इंटरप्ट जीरो थी, ई एक्स वन थी, एक टाइमर इंटरप्ट वन थी, और एक आपकी सीरियल कम्युनिकेशन इंटरप्ट थी। यस, इसका था zero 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 A zero H, इसका था आपका जीरो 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 थ्री, इसका था जीरो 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 बी, इसका था जीरो जीरो वन थ्री, इसका था जीरो जीरो वन बी, इसका था जीरो जीरो जी टू थ्री, इसका नौ नंबर पिन, इसका बारह, इसका नौ, इसका तेरह, इसका नौ, इसका नौ, ये था। ये क्या है? ये है आपका मेमोरी एड्रेस, ये है माइक्रो कंट्रोलर पे पिन नंबर, क्या है ये पिन नंबर। अब पिन नंबर तो आ गया, अब इसको हम रीस वो क्या बोलते हैं, क्लियर कैसे करें? ठीक, इसको हम क्लियर कैसे करें, किसको? इंटरप्ट जो आती जा रही है तो कहीं कोई ना कोई मेमोरी स्पेस तो लेंगी, तो वो क्लियर कैसे होंगी? तो ये सब अपने आप क्लियर हो जाती हैं ऑटो। ये भी ऑटो क्लियर होती है, ये भी ऑटो क्लियर होती है, ये भी ऑटो क्लियर होती है, ये भी आपकी ऑटो क्लियर होती है। ये ऑटो क्लियर क्यों होती है? इंटरप्ट आई, माइक्रो कंट्रोलर ने सर्व किया, इंटरप्ट खत्म हो गया, ऑटोमेटिक क्लियर नहीं हुई। इंटरप्ट आई, माइक्रो कंट्रोलर ने परफॉर्म किया, करने के बाद उसको आउटपुट दिया, इंटरप्ट खत्म। अब थोड़ी ना इंटरप्ट बनी रहेगी वहां पे, है ना। तो ये ऑटो क्लियर होती है। जैसे ही माइक्रो कंट्रोलर जो भी इंटरप्ट आता है उसको जब सर्व करता है, क्या करता है? सर्व करता है। सर्व करने का मतलब उस पर वर्क करता है, उसकी प्रोसेसिंग करता है। इंटरप्ट की प्रोसेसिंग करने के बाद आउटपुट देता है। जैसे ही इंटरप्ट की प्रोसेस करके आउटपुट उसने दिया, इंटरप्ट खत्म, ऑटोमेटिक, उसको करने की जरूरत नहीं होती। लेकिन जो लास्ट वाला सीरियल कम्युनिकेशन इंटरप्ट है, इसको हमें प्रोग्राम द्वारा क्लियर करना पड़ता है। प्रोग्राम क्लियर्स, ठीक, बताओ सारी इंटरप्ट समझ में आई? चार इंटरप्ट समझाए हमने आपको, चारों इंटरप्ट समझ में आए कि नहीं आए? ठीक, क्लियर ना? तो रीसेट क्या होता है, एक्सटर्नल क्या होता है, और आपका टाइमर इंटरप्ट क्या होता है, और सीरियल कम्युनिकेशन इंटरप्ट क्या होता है, इनके बारे में आज अपन ने सीखा। ठीक है, इसके बारे में जो भी आपके पास किताब हो, वैसे तो हमने आपको बोली थी कि हमारी एशियन की किताब ले लेना, ठीक है, जिसने ली हो अच्छी बात, जिसने ना ली हो वो अभी ले ले, मार्केट में अवेलेबल है अभी भी, ठीक है, हाँ तो वो ले सकता है बुक, ठीक है। और नक्कालों से सावधान रहें, ठीक है, क्योंकि कॉपी भी बहुत हो रही है किताब की, ठीक है, तो नक्कालों से, ठीक है, पीडीएफ भी बना बना के डाल रहे हैं, तो भाई साहब उनमें बहुत सारे चेंजेस भी कर सकते हैं, कुछ का कुछ लिख देंगे, हमें भरोसा है कि वो कुछ ना कुछ और उल्टा सीधा लिख देंगे। आप उल्टा सीधा पढ़ लेंगे, उल्टा सीधा समझ लेंगे, वही दिमाग में आ जाएगा, वही एग्जाम में लेकर आएंगे, सो नंबर नहीं आएंगे, ठीक है। तो कृपया नक्कालों से सावधान रहें, शुद्ध किताब खरीदें। एशियन पब्लिशर का उस पर लोगो लगा होगा, पूजा यादव के द्वारा लिखी गई है, देख कर लें, ठीक है। और <laughs> इसके बाद अगर आपको इंटरप्ट समझ में आ गए हो, नहीं आए हो तो वीडियो को रिवाइंड करके देखो और उसके बाद बुक वगैरह में भी पढ़ लो थोड़ा सा। ये पांच नंबर का इंटरप्ट का क्वेश्चन आता है कि इंटरप्ट क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं माइक्रो कंट्रोलर में, ठीक है। तो ये अपना हो गया। इसके बाद अगली क्लास में अपन सीखेंगे प्रोग्रामिंग इंटरप्ट होता क्या है और उसकी प्रोग्रामिंग कैसे की जाती है, ठीक है। प्रोग्रामेबल लॉजिक, अच्छा, एक ऐसा कंट्रोलर जिसको हम, नहीं नहीं कंट्रोलर नहीं, नियंत्रक, हाँ पीएलसी की हिंदी पूछ रहे थे एक भाई साहब, ठीक है। <laughs> प्रोग्रामेबल लॉजिकल लॉजिक कंट्रोलर, ठीक है, एक ऐसा नियंत्रक, एक ऐसा तार्किक नियंत्रक जिसे हम प्रोग्राम कर सकें, अच्छा कार्यक्रम कर सकें, नहीं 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 नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। चलिए ठीक है, तो अगर आप लोगों को ये समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक करें, जो नए हैं वो सब्सक्राइब करें, जो पुराने हैं वो शेयर करें। तब तक सभी को टाटा बाय बाय, राधे राधे, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय महाकाल, जय हिंद, जय भारत। और एक चीज, हैप्पी न्यू ईयर।